दो हजार चौबीस, कल है पौश पुत्रदा एकाद्शी, जाने शुब मुहूर्त, पूजन विधी और गलतियां। दो हजार चौबीस, एकाद्शी के दिन भगवान विश्नु की पूजा की जाती है। मानेता के अनुसार, एकाद्शी के दिन वरत करने से सभी इच्छाएं पूर्ण होती है। भारत के कुछ क्षेत्रों में पौश पुत्रदा एकाद्शी को वैकुंट एकाद्शी, स्वरगावधिल एकाद्शी या मुक्तकोटी एकाद्शी भी कहा जाता है। अद दो हजार चौबीस, वरतों में सरवाधिक मेहित्व पूर्ण वरत एकाद्शी का होता है। जोतिशियों की माने तो, एकाद्शी का नियमित वरत रखने से मन की चंचलता खत्म हो जाती है, धन और आरोगे की प्राप्ती होती है। पूत्रदा एकाद्शी के वरत संतान संबंधी समस्याओं के निवारन के लिए किया जाने वाला वरत है। पूश माह की पूत्रदा एकाद्शी विशेश फलदाई मानी जाती है। इस उपवास को रखने से संतान संबंधी हर चिंता और समस्या का निवारन हो जाता है। 21 जनवरी यानि कल साल की दूसरी एकाजशी पौश पुत्रदा एकाजशी है। पौश पुत्रदा एकाजशी शुब मुहूर्थ हिंदू पंचांग के अनुसार इस बार पौश पुत्रदा एकाजशी 21 जनवरी यानि कल मनाई जाएगी। एकाजशी तिथी की शुरुआत 20 जनवरी यानि आज शाम 7 बचकर 26 मिनट से शुरू हो रही है और इसका समापन 21 जनवरी यानि कल शाम 7 बचकर 26 मिनट पर होगा। पौश पुत्रदा एकाजशी के पारण का मुहूर्ट 22 जनवरी को सुबह 7 बचकर 14 मिनट से लेकर 9 बचकर 21 मिनट तक रहेगा। पौश पुत्रदा एकाजशी शुब योग। इस बार की पौश पुत्रदा एकाजशी बेहद खास मानी जा रही है क्योंकि इस दिन द्विपुशकर योग, शुकल योग और रोहिनी नक्षत्र का सन्योग बनने जा रहा है। पोश पुत्रदा एकाजशी पूजन विधी पोश पुत्रदा एकाजशी का वरत रखने वाले लोगों को वरत से पहले दश्मी के दिन एक समय सात्विक भोजन ग्रेहन करना चाहिए. वरती को सन्यमित और ब्रहमचरे का पालन करना चाहिए. प्रातकाल सनान के बाद वुरत का संकल पले और भगवान विश्नु का ध्यान करें इसके बाद गंगाजल, तुलसी दल, तिल, फूल पंचामरित से भगवान नारायन की पूझा करनी चाहिए इस वुरत में वुरत रखने वाले बिना जल के रहना चाहिए यदी व्रती चाहें तो संध्याकाल में दीबदान के पश्चात फलाहार कर सकती है व्रत के अगले दिन द्वाजशी पर किसी जरुरतमंद व्यक्ती या ब्राहमन को भोजन कराकर दान दक्षिना देकर व्रत का पारण करना चाहिए पुष पुत्रदा एकाजशी मेहेत्व पुत्रदा शब्द का अर्थ है, पुत्रों का दाता और चुंकी यह एकाजशी पुष के हिंदू महीने के दोरान आती है, इसे पुष पुत्रदा एकाजशी के नाम से जाना जाता है साल में दो पुत्रदा एकाजशी आती है पहली पुत्रदा एकाजशी पोश मास में और दूसरी पुत्रदा एकाजशी श्रावन मास में आती है यह एकाजशी मुख्य रूप से उन दम्पतियों द्वारा मनाई जाती है जो पुत्र प्राप्ती की इच्छा रखते हैं जो भक्त बड़ी श्रद्धा और समर्पन के साथ वरत करते हैं, भगवान विश्नु भक्तों को सुख, समरिध्धी और मनोकामना पूर्ती का आशिरवाद देते हैं दक्षिन भारत के कुछ क्षेत्रों में पौश पुत्रदा एकाजशी को वैकुंट एकाजशी, स्वरगावथिल एकाजशी या मुक्तकोटी एकाजशी के रूप में मनाया जाता है पौश पुत्रदा एकाजशी के दिन भूल कर न करें ये गलतिया एकाजशी के दिन तुलसी के पत्ते न तोड़े तुलसी के पत्तों को एकाजशी से एक दिन पहले तोड़ सकते हैं और इसे ताजा रखने के लिए रात भर पानी में रख सकते हैं दो मांसहारी भोजन, प्याज और लहसुन का सेवन न करें क्योंकि यह भोजन तामसिक खाने में आता है तीन इस दिन शराब और सिग्रेट का सेवन न करें चार दूसरों के बारे में बुरा न बोले पांच एकाजशी के दिन चावल का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि चावल का सेवन करना अशुब माना जाता है पौश पुत्रदा एकाजशी का था किसी समय भद्रावती नगर में राजा सुकेतु का राजे था उसकी पत्नी का नाम शेवया था संतान नहीं होने की वजह से दोनों पति-पत्नी दुखी रहते थे एक दिन राजा और राणी मंत्री को राजपाट सौंपकरवन को चले गए इस दोरान उनके मन में आत्मेहेत्या करने का विचार आया लेकिन उसी समय राजा को यह बोध हुआ कि आत्मेहेत्या से बढ़कर कोई पाप नहीं है अचानक उन्हें वेद पाठ के स्वर सुनाई दिये और वे उसी दिशा में बढ़ते चले साधूं के पास पहुंचने पर उन्हें पोश-पुत्रदा एकाजशी के मेहेत्व का पता चला इसके बाद दोनों पतिपत्नी ने पोश-पुत्रदा एकाजशी का वरत किया और इसके प्रभाव से उन्हें संतान की प्राप्ती हुई इसके बाद से ही पोश-पुत्रदा एकाजशी का मेहेत्व बढ़ने लगा वे दंपती जो नियसंतान हैं उन्हें शद्धा पूर्वक पोश पुत्रदा एकाजशी का वरत अवश्य करना चाहिए पुत्रदा एकाजशी दो हजार चौबीस शुब मुहूर्त एकाजशी तिथी आरंब 20 जनवरी दो हजार चौबीस को शाम शुने साथ बचकर 27 मिनट से एकाजशी तिथी समाप्त 21 जनवरी दो हजार चौबीस को शाम शुने साथ बचकर 28 मिनट पर पुत्रदा एकाजशी वरत तिथी 21 जनवरी दो हजार चौबीस पुत्रदा एकाजशी के दिन पूजा का शुब समय 21 जनवरी को सुबह शुने 8 बजकर 34 मिनट से 2 पर 12 बजकर 32 मिनट तक पुत्रदा एकाजशी व्रत पारण का समय 22 जनवरी को सुबह शुने 7 बजकर 14 मिनट से सुबह शुने 9 बजकर 21 मिनट पर पुत्रदा एकाजशी व्रत का मेहेत्व पुत्रदा एकाजशी का व्रत करने से घर में सुक समरिधी आती है भगवान विश्णु परिवार पर मंदरा रहे हर संकट को दूर कर देते हैं इसके साथ ही एकाजशी का वरत करने से मा लक्ष्मी की भी कृपा प्राप्त होती है धार्मिक मानिताओं के अनुसार पुत्रदा एकाजशी का वरत रखने से वरत करने वालों को स्वस्थे और पराक्रमी संतान की प्राप्ती होती है दो हजार चौबीस, पुत्रदा एकाजशी के दिन भूल कर भी न करें ये गलतियां, वरना पूजा होगी असफल सनातन धर्म में एकाजशी तिथी का विशेश में हेत्व है पुश माह के शुकल पक्ष की एकाजशी तिथी को पुत्रदा एकाजशी के नाम से जाना जाता है इस खास अफसर पर जगत के पालनहार भगवान विश्नु की पूजा और व्रत करने का विधान है इस बार पुश माह में 21 जनवरी पुत्रदा एकाजशी है पुत्रदा एकाजशी के दिन कुछ कारियों करने की सक्त मना ही है सनातन धर्म में एकाजशी तिथी का विशेश में हेत्वे है पौश माह के शुकल पक्ष की एकाजशी तिथी को पुत्रदा एकाजशी के नाम से जाना जाता है इस खास अफसर पर जगत के पालनहार भगवान विश्नु की पूजा और व्रत करने का विधान है इस बार पौश माह में 21 जन्वरी पुत्रदा एकाजशी है मानेता है कि पुत्रदा एकाजशी के दिन कुछ कारियों करने की सक्त मना ही है जिनको करने से साधक को जीवन में दुख और संकटों का सामना करना पड़ता है और भगवान विश्नु माता लक्ष्मी रुष्ट हो जाती है साथ ही पूजा का पूर्न फल प्राप्त नहीं होता है चलिए जानते हैं पुत्रदा एकाजशी के दिन किन कारियों को करने से बचना चाहिए पुत्रदा एकाजशी के दिन किसी का अपमान नहीं करना चाहिए इस दिन तामसिक भोजन का सेवन नहीं करना चाहिए इसके अलावा वरती को सुबह की पूजा करने के बाद दिन में सोना नहीं चाहिए एकादशी के दिन तुलसी में जल न दे क्योंकि तुलसी माता एकादशी का निर्जला वरत रखती है इसलिए एकादशी तिथी के दिन तुलसी में जल नहीं देना चाहिए इसके अलावा पुत्रदा एकाद्शी के दिन बाल और नाखुन नहीं काटने चाहिए ऐसा करने से व्यक्ति को दोश लगता है पुत्रदा एकाद्शी के दिन किसी पशुपक्षी को परेशान न करें इस दिन किसी के प्रती बुरा न सोचें